देश में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दिए जाने के बावजूद मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी FDI में ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है। रेटिंग एजेंसी इंडिया रेटिंग्स की रिपोर्ट कहती है कि 2014 से 2022 के दौरान देश में जितना प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आया है, उसमें सबसे ज़्यादा निवेश सर्विस सेक्टर में आया है। इस दौरान आए कुल FDI में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हुए निवेश की हिस्सेदारी सिर्फ 25 फीसद है, यानी अगर सौ रुपये आए तो सिर्फ पच्चीस रुपये मैन्युफैक्चरिंग में, बाकी पचहत्तर सर्विसेज में आए, जबकि सर्विस सेक्टर में किए गए निवेश की हिस्सेदारी इकतालीस फीसद से ज्यादा दर्ज की गई है। सर, पहला सवाल, देश में कहां आया, क्या आया, इसको समझें। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में भारत की स्थिति दुनिया के मानचित्र पर कैसी है?
हाँ, इंडिया रेटिंग की रिपोर्ट जो अंकटाड और दुनिया में निवेश के आंकड़ों पर आधारित है, ये एक एक दिलचस्प तुलनात्मक अध्ययन हमें देती है, बताती है कि भारत में आने वाला विदेशी निवेश अन्य उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं के समानांतर किस तरीके का है। अगर आप देखें तो भारत और चीन दो ऐसी प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं हैं, South Africa, China, Taiwan, Indonesia, Brazil और रशिया की तुलना में, जहां लगातार इस चार्ट में दिख रहा है, जहां लगातार विदेशी निवेश की रफ्तार ऊंची बनी हुई है। हालांकि चीन में विदेशी निवेश काफ़ी ज़्यादा है जब, और ये कोविड के वर्षों में भी रहा है ज़्यादा, भारत में इसमें गिरावट आई थी। लेकिन दूसरी जो बड़ी अर्थव्यवस्था अगर आपको दिखाई दे रही है, जहाँ छः दशमलव सात फीसदी की बढ़ोतरी दिखाई दी है इस चार्ट में, वो भारत है। चीन में 2001 से लेकर 2021 के बीच में 6.1 से लेकर और 15 फीसदी तक, 16 फीसदी तक की बढ़ोतरी दिखाई दी। इसके अलावा साउथ अफ्रीका में विदेशी निवेश कम है, ताइवान में कम है, इंडोनेशिया में कम है, ब्राज़ील इसके बाद दूसरी बड़ी अर्थव्यवस्था दिख रहा है जिसमें आ, में विदेशी निवेश बढ़ा है। लेकिन भारत कुल मिलाकर अगर समग्र रूप से विदेशी निवेश को देखा जाए तो चीन के बाद दूसरी बड़ी उभरती अर्थव्यवस्था, जो उभरती अर्थव्यवस्था होने की पहचान है।
सर, अब बात अगली भारत की की जाएगी, ये क्षेत्र किन क्षेत्रों में आया ये निवेश?
यहाँ पर एक अजीब सी असंगति दिखाई देती है। पिछले सात आठ साल में भारत में सारा फोकस और सारा सारी कोशिश सरकार की नीतियों की इस बात पर रही कि मैन्युफैक्चरिंग में भारत में निवेश आमंत्रित किया जाए। ये कोशिश शुरू हुई थी मेक इन इंडिया से, आत्मनिर्भर भारत स्कीमों से, उद्योगों को दी गई थोक में रियायतों से, टैक्स की रियायतें दी गई और उसके बाद सरकार पीएलआई स्कीम भी लेकर आई जो 2020 में शुरू हुई थी। उसके बाद भी जो ताजे आंकड़े आए हैं वो ये बता रहे हैं कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग में विदेशी में विदेशी निवेश नहीं आ रहा है, जो चिंता की भी बात हो सकती है और चुनौती की बात हो सकती है। आंकड़े बता रहे हैं कि अप्रैल 2000 से अप्रैल 2000 से मार्च 2014 के बीच मैन्युफैक्चरिंग में भारत के कुल विदेशी निवेश में मैन्युफैक्चरिंग का हिस्सा पैंतीस दशमलव चार फीसदी था, जो इन सारी कोशिशों के बाद मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत और पीएलआई के बाद घटकर पच्चीस दशमलव चार फीसदी रह गया। यानी मैन्युफैक्चरिंग में आने वाला विदेशी निवेश दस फीसदी कम हुआ है अब अप्रैल 2000 से अप्रैल 2014 की तुलना में। जबकि सर्विसेज सेक्टर में में आने वाला निवेश सैंतीस फीसदी हिस्सा रखता था पिछली 2000 से 2014 के बीच में, जो अब इकतालीस फीसदी पर पहुंच गया। इसके अलावा बाकी सारे क्षेत्र, इलेक्ट्रिसिटी भारत में विदेशी निवेश घटा है, माइनिंग भारत में विदेशी निवेश में बहुत बड़ी बढ़ोतरी नहीं दिखाई देती, कंस्ट्रक्शन में भारत में विदेशी निवेश कम हुआ है है 2002 तुलनात्मक 2000 से 2014 के बजाय 2014 से 2022 के बीच में।
कंप्यूटर हार्डवेयर में भारत में निवेश काफ़ी तेजी से बढ़ा है, उन्नीस फीसदी के आसपास विदेशी निवेश आया है और मिसलेनियस निवेश में, में कमी आई है। तो ये पूरी तस्वीर हमें बता रही है कि सरकार की कोशिश मैन्युफैक्चरिंग में विदेशी निवेश लाने की। अब आप कहेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग में विदेशी निवेश लाने की इतनी कोशिशें क्यों होती हैं? क्योंकि फैक्ट्री आती हैं, फैक्ट्री के साथ नए रोजगार आते हैं और सबसे बड़ी चीज़ नई तकनीकें आती हैं।
बड़े रोजगार।
सर्विसेज सेक्टर में आने वाला विदेशी निवेश सर्विसेज को तो आसान करता, पूंजी तो आती है पर तकनीकें नहीं आती। रोजगार रोजगार सर्विसेज सेक्टर में मिलते हैं पर उत्पादन क्षमताएं तैयार नहीं होती। ये आंकड़ा पीएलआई स्कीम को लेकर या प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स को स्कीम को लेकर कई तरीके की चुनौतियों की तरफ इशारा करता है और ख़ासतौर पर उस वक्त जबकि अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन या मंदी की स्थिति पूरी दुनिया में दिखाई दे रही है।